हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं उस टॉपिक को लेके पिछले कुछ दिनों से बहुत सारे क्वेरीज आ रहे थे कि क्या सर NIFTY OVERBOUGHT ZONE में है या नहीं है, इसको हम कैसे आइडेंटिफाई करें। तो इस वीडियो हम इसी के ऊपर बात करने जा रहे हैं, क्या NIFTY वाकई ओवरबॉट ZONE में है या नहीं है। अगर ओवरबॉट ZONE में है तो क्या NIFTY में हमें शॉर्ट टर्म में कोई मेजर डाउनफॉल मूव देखने को मिल सकता है या फिर NIFTY यहाँ से और ज़्यादा अपसाइड मूव दिखाएगा, वो हम इस वीडियो में फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं कि कैसे हम पता करें कि NIFTY ओवरबॉट ZONE में है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम NIFTY के चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं फ्राइडे यानी एटीन्थ ऑफ नवंबर को NIFTY जो क्लोजिंग दिया है आपका 18,307 के करीब क्लोजिंग दिया है। यानी अभी भी ये ऑल टाइम हाई लेवल से बहुत नीचे, यानी इसका जो ऑल टाइम हाई लेवल है वो आपका 18,600 के करीब है, वहां से अभी भी लगभग आपका 300 पॉइंट नीचे ये ट्रेड कर रहा है। इसके बावजूद भी क्या NIFTY आपका ओवरबॉट ZONE में आया है या नहीं आया है वो हमें इस वीडियो में फाइंड करना है। और इसके साथ साथ अगर ये ओवरबॉट ZONE में है तो क्या यहाँ से हमें और ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगा, यानी हमें शॉर्ट टर्म में कोई मेजर डाउनफॉल मूव देखने को मिलेगा, या फिर यहाँ से NIFTY और ज़्यादा अपसाइड मूव दिखा के ये आपका all time high level touch करेगा, या फिर fresh all time high level बनाना है। इन सारे पॉइंट के ऊपर हमें इस वीडियो में बात करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें आपको एक चार्ट दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे हम इस चार्ट पे आ गए जहाँ पे आपको क्या दिख रहा है। सबसे पहले आपको तीन लाइन दिख रहा है, रेड, व्हाइट और ग्रीन। जो रेड लाइन है वह आपका nifty 50 का चार्ट है। उसके अलावा जो आपको व्हाइट लाइन दिख रहा है ये आपका nifty 200 का लाइन है, और जो आपको ग्रीन कलर का लाइन दिख रहा है ये है आपका nifty 500 का। अब nifty 50, nifty 200, nifty 500 क्या है, बहुत सारे लोगों को आइडिया होगा, जिनको आइडिया नहीं उनके लिए बता देता हूँ। nifty 50 में आपके टॉप 50 स्टॉक्स रहते हैं, nifty 200 में टॉप 200 स्टॉक्स रहते हैं और nifty 500 में टॉप 500 स्टॉक्स रहते हैं। तो ये तीनों स्टॉक्स आपका, ये जो लाइन है ये आपका 200 डे EMA यानी 200 डे आपका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, और ये तीनों nifty 50, 200 और 500 तीनों 200 day exponential moving average से काफी ऊपर मूव कर रहा है। तो इन तीनों में तो स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है कि ये 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से काफी ऊपर ट्रेड कर रहा है, लेकिन हमें ये जानना है कि जो अपसाइड मोमेंटम आ रहा है, इन सब में जो स्ट्रेंथ आ रहा वो आ कहाँ से रहा। इसके लिए हमें क्या देखना पड़ेगा कि nifty 50 में जो 50 स्टॉक्स हैं उनमें से कितने स्टॉक्स हैं जो कि आपका 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रहा। सिमिलरली जो nifty 200 है उसमें से कितने स्टॉक्स हैं जो आपका 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रहा है। वैसे ही जो nifty 500 में जो 500 स्टॉक्स है उसमें से कितने स्टॉक्स हैं ऐसे जो 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो फिर हमें पता चलेगा ये जो मजबूती है वो कहाँ से आ रहा है। तो चलिए इसको हम फाइंड करते हैं। तो यहाँ पे हमने स्कैनर का यूज़ किया है और स्कैनर में देख सकते हैं हमने nifty 50 सेलेक्ट किया और 200 डे ईएमए सेलेक्ट किया और देखते हैं कि कितने स्टॉक्स इससे ऊपर हैं। तो ओवरऑल जो सर्च आया उसमें से देख सकते हैं जो 50 में से आपका 41 स्टॉक्स हैं वो 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से आपका ऊपर ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। That means तो अगर हम परसेंटेज निकालें तो लगभग 82% ऑफ स्टॉक्स nifty 50 के वो 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रहा है। आपको ये डेटा थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है क्योंकि यहाँ पे हम nifty 200 और 500 सारे के डेटा को एक साथ कंबाइन भी करेंगे। उसके बाद हम आते हैं nifty 200 पे। देख सकते हैं ये आपका nifty 200 का डेटा है और हमें देखना है कि 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से कितने स्टॉक्स ऊपर ट्रेड करें nifty 200 में। यहाँ पे अगर हम डेटा को देखें तो देख सकते हैं यहाँ पे जो डेटा फिल्टर होके आया है वो आया है आपका 117 स्टॉक्स आपका कौन ऊपर है 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से, और आउट ऑफ कितने 200 है। यहाँ पे अगर हम परसेंटेज निकालें तो लगभग ये आपका वो आता है 58% ऑफ स्टॉक्स क्या है आपका 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर है। जबकि nifty 50 की अगर हम बात करें तो वहां पे 82% स्टॉक्स आपके ऊपर ट्रेड कर रहे थे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से। यहीं अगर हम nifty 500 की तरफ आते हैं, nifty 500 देख सकते हैं ये जो आपका है nifty 500 है और देखना है कि nifty 500 में से कितने स्टॉक्स 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर है। तो यहाँ पे भी हमने स्कैनर के जरिए फिल्टर लगाया और यहाँ पे जो रिजल्ट आया यहाँ पे आपके 266 आउट ऑफ 500 स्टॉक्स क्या है 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रहा है। यानी यहाँ पे अगर हम परसेंटेज निकालें तो लगभग आपका 53% के करीब आता है। और जबकि अगर हम यहाँ पे nifty 200 की बात करें तो उसमें आ रहा था 58% के करीब, और जबकि अगर हम nifty 50 की बात करें तो उसमें आ रहा था आपका 82% के करीब। यानी ये तीनों डेटा देख के लग रहा है कि जो nifty में जो अपसाइड मोमेंटम आ रहा वो मोस्टली आपका हाई वेटेज स्टॉक्स से आ रहा है। और अगर आप bank nifty की बात करें तो आपको ऑलरेडी पता ही है कि जो bank NIFTY है वो आपका अभी ऑल टाइम हाई लेवल पे चल रहा है, यानी ऑल टाइम हाई लेवल से भी लगभग दो परसेंट ऊपर ट्रेड कर रहा है, जबकि निफ्टी आपका ऑल टाइम हाई लेवल से डेढ़ परसेंट करीब नीचे ट्रेड कर रहा है। यानी जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ हमें निफ्टी में देखने को मिल रहा वो कहाँ से आ रहा, वो बैंकिंग स्टॉक्स यानी bank NIFTY से आता हुआ दिख रहा और कुछ गिने चुने स्टॉक्स से आ रहा। मतलब यहाँ पे हम एक चीज़ कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जो निफ्टी में अपसाइड मोमेंटम है वो आपका सिर्फ टॉप स्टॉक्स से ही आता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो आपका मिड कैप है और स्मॉल कैप है उसके तरफ से पार्टिसिपेशन नहीं आ रहा, क्योंकि वहां पे लगभग आपका 50% स्टॉक ही 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर है, जबकि निफ्टी का आपका डेटा 82% ऊपर है। मतलब यहाँ पे अगर टॉप स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिला तो हमें निफ्टी में भी गिरावट देखने को मिल सकता है, इसके चांसेस यहाँ पे हमें क्लियर कट देखने को मिल रहे हैं। वहीं अगर आपका मिड कैप और स्मॉल कैप के तरफ से फर्दर कोई पार्टिसिपेशन आता है, अगर ये सारे स्टॉक्स यहाँ से अपसाइड मोमेंटम दिखाना स्टार्ट करते हैं और इन सारे स्टॉक्स भी अगर आपका लगभग 60% या फिर 65% या फिर 70% ये सारे स्टॉक्स भी अगर 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर जाते हैं तो निफ्टी भी आपका ऑल टाइम हाई लेवल दिखा सकता है। तो यहाँ पे हम वापस से निफ्टी के चार्ट पे आना चाहेंगे और वहाँ पे हम ओवरऑल कंक्लूड करके देखेंगे कि क्या निफ्टी वाकई आपको OUVERBOUGHT ZONE में है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे हम वापस से निफ्टी के चार्ट पे आ गए और हमने क्या देखा कि निफ्टी में जो अपसाइड मोमेंटम है वो कहाँ से आ रहा है, वो आपके टॉप स्टॉक से ही आता हुआ दिख रहा है और स्पेशली बैंकिंग स्टॉक से आता हुआ दिख रहा है। अगर हम यहाँ पे bank NIFTY के भी चार्ट को देखें तो देख सकते हैं bank NIFTY में जो इससे प्रीवियस आपका ऑल टाइम हाई लेवल बना था वो कहाँ पे बना था, वो बना था आपका 41,840 के करीब। और यहाँ पे जो इसने fresh all time high level बनाया वो देख सकते हैं आपका लास्ट ट्रेडिंग सेशन से बना था 42,622 का, यानी 42,622 का ऑल टाइम हाई लेवल बना था। यानी जो last time all time high level था उससे लगभग आपका 800 पॉइंट ऊपर आपका fresh all time high level बना है। डैट मीन्स तो लगभग 2% ऊपर। यानी जो स्ट्रेंथ आ रहा हमें बैंकिंग स्टॉक से ज़्यादा स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है। और nifty 50 में अगर हम वेटेज की बात करें तो लगभग आपका 35% वेटेज किसका है, bank NIFTY का वेटेज है। और bank NIFTY में टोटल कितने स्टॉक्स है, टोटल आपके 12 स्टॉक्स देखने को मिलेंगे, लेकिन उसमें हाई वेटेज स्टॉक्स वाला आपका 4 टू 5 स्टॉक्स ही है। आपका सबसे ज़्यादा वेटेज है एचडीएफसी बैंक का, उसके बाद आपका आईसीआईसीआई बैंक, फिर आता आपका एसबीआई, कोटक और एक्सिस लगभग एक बराबर है। यही 4-5 स्टॉक्स पूरा bank NIFTY को हिला के रखते हैं। तो वही 4-5 स्टॉक्स है और कुछ आपके nifty 50 के भी दिग्गज स्टॉक्स है, वही निफ्टी को ड्रैग करके ऊपर ले जा रहे हैं।
वहीं यहाँ पे अगर हम टेक्निकल की बात करें, क्योंकि हमने जो स्टॉक्स देखा उससे लग रहा है कि निफ्टी में आपका एक फियर जनरेट हुआ है, यानी यहाँ पे अगर टॉप स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिलता है तो और ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिलेगा। तो हम टेक्निकल्स के ऊपर आएंगे, लेकिन यहाँ पे एक और जो मार्केट को फियर रहता है वो किससे रहता है, एफआईआई की तरफ से, यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की तरफ से। अगर हम एफआईआई इंडेक्स लॉन्ग पोजीशंस की बात करें, यानी एफआईआई का लॉन्ग पोजीशंस कितना है, अगर हम उसके ऊपर बात करें, और उसके ऊपर क्यों बात करें वो भी मैं आपको बताऊंगा, वो लगभग आपका 65% के करीब है और ये भी आपका ज़्यादा नहीं लेकिन स्लाइटली हायर साइड पे ही दिख रहा है। मतलब अगर मार्केट में थोड़ा बहुत भी फियर जनरेट होता, चाहे आप डोमेस्टिक मार्केट बात कर ली या ग्लोबल मार्केट, कहीं पे भी फियर जनरेट होगा तो एफआई की तरफ से ज़बरदस्त बिकवाली किया जाएगा, ये ज़बरदस्त आपका सेलिंग करेंगे। एज ए रिजल्ट मार्केट यहाँ से शार्प डाउनफॉल मूव दिखा सकता है, इसके चांसेस हमें नजर आ रहे हैं। और एक और चीज, अगर हम टेक्निकल्स की बात करें तो ये तो हो गया एफआई की तरफ से और कुछ स्टॉक्स इसको ड्रैग करके ऊपर लाया जिससे फियर बना हुआ है। टेक्निकल्स की बात करें देख सकते हैं लास्ट कुछ दिनों से, लास्ट आप one two three four five six five to six trading session से बात करें तो मार्केट आपका एक ही रेंज के करीब मूव करता हुआ दिख रहा है और यहाँ पे काफ़ी हद तक चांसेस दिख रहे हैं कि आपका डिस्ट्रीब्यूशन फेज बनता हुआ हमें दिख सकता है। क्यों दिख सकता है? क्योंकि लास्ट टाइम जब भी आपका तीन या तीन से ज़्यादा कैंडल आपका एक ही जगह हाई बनाया है तो ये आपका क्या फॉर्मेशन किया, टॉप का फॉर्मेशन किया और यहाँ से निफ्टी आपका अच्छा खासा गिरावट दिखाया है। तो सेम टाइप ऑफ गिरावट हम यहाँ पे भी उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि सेम टाइप यहाँ पे भी दो से तीन स्टॉक्स ने लगभग सेम टॉप का फॉर्मेशन किया है, 18,400 करीब आपका टॉप का फॉर्मेशन किया है। और इसके ऊपर जो बायर्स हैं वो थोड़े बहुत यहाँ पे हमें कमजोर भी लग रहे हैं। तो इन सारे सिचुएशन को देखते हुए मार्केट में अभी हमें उतना ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं लग रहा, यानी मार्केट में उतना ज़्यादा लोगों का भरोसा नहीं है कि यहाँ से प्राइस और ऊपर जाएगा। और मार्केट में जब भी फियर बना रहता है तो मार्केट में नीचे गिरने के चांसेस रहते हैं। तो अब हम आते हैं ओवरबॉट या फिर ओवरसोल्ड जोन की। तो ओवरबॉट ओवर ये आपका स्लाइटली बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई क्लियर कट हमें आइडिया नहीं मिल रहा है कि ये ओवरबॉट है, लेकिन स्लाइटली आप इसको ओवरबॉट बोल सकते हैं। क्यों बोल सकते हैं? क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको बताया कि टॉप स्टॉक्स ने इसको ड्रैग करके ऊपर लाया और इसको मिड कैप और स्मॉल कैप से सपोर्ट नहीं मिला। अगर मिड कैप और स्मॉल कैप से सपोर्ट मिलेगा तभी आपका ऑल टाइम हाई लेवल बनाएगा, अदरवाइज यहाँ से इसको नीचे गिरना ही है। तो उम्मीद करते हैं आपको जो आइडिया इस वीडियो से मिलना चाहिए था वो आपको मिलता हुआ दिख गया, और आप इन्हीं सारे फैक्टर को एक साथ कंबाइन करके आप खुद से भी कंक्लूड कर सकते हैं कि ओवरऑल डेटा हमें क्या कुछ बता रहा है। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।